हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं ब्रजेन, आप सभी का स्वागत है मेरे इस वीडियो सेशन में। मैं आज आपको संविधान का टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं। मैं आपको बता दूं कि टीटी की परीक्षा में जो संविधान एक पर्यावरण के टॉपिक में जोड़ा गया है उसमें क्या पढ़ना है, और बहुत ही कम समय में दो चार दिन में भी अगर आप संविधान के जो वीडियो में देने जा रहे हो उनको देखते हैं तो आप निश्चित रूप से संविधान के पूछे जाने वाले प्रश्नों को कर पाएंगे। तो संविधान, फिर संविधान में कुछ विशेष प्रावधानों का उल्लेख पाठ्यक्रम में किया गया है, लेकिन अगर हम संविधान शब्द उसके बाद कॉमा लगाए फिर संविधान में जो है नगर पंचायत, ग्राम पंचायत, इस तरह के स्थानीय स्वशासन जैसी बातों को बताया गया है। तो पहले तो संविधान शब्द में क्या क्या निहित है ये जानेंगे। तो संविधान जब पूछेगा तो संविधान में सबसे पहले तो संविधान की जो ऐतिहासिक बातें हैं, जो उसका आधारभूत ढांचा है, वो आपसे पूछ सकता है कि संविधान को जो है बनाने में किन किन चीज़ों की भूमिका रही, उसकी जो संविधान की जो बैठकें कब कब हुई हैं और संविधान सभा को बनाने में किन किन समितियां को समितियों का योगदान रहा है। तो मतलब बेसिक चीज़ें आपसे शुरुआत की पूछ सकती है। जैसे कि आपको पता होगा भारतीय संविधान की जो पृष्ठभूमि है सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से शुरू ही मानी जाती है, क्योंकि सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट था वो पहली बार एक ऐसा प्रयास था अंग्रेज़ों का जो कंपनी के शासन को नियंत्रित करना चाहती थी। उसके बाद क्रमशः भी कई सारे एक्ट आते गए, जैसे कि आप जानते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया, उसके बाद फिर अठारह सौ तेरह का एक्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है, फिर अठारह सौ तैंतीस का। तो ये एक ऐतिहासिक क्रम लगातार चलता रहता है और कुछ ना कुछ सुधार होता जाता है। फाइनली कैबिनेट मिशन जो उन्नीस सौ छियालीस में था, तो कैबिनेट मिशन के आधार पे संविधान सभा का गठन किया गया था। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि किस के आधार पे संविधान सभा का गठन किया गया था, तो संविधान सभा का गठन किया गया था कैबिनेट मिशन उन्नीस सौ छियालीस के आधार पे। फिर इसके बाद आप जानते हैं कि संविधान सभा का गठन होता है, फिर चुनाव होता है और उसमें फिर कई सारी समितियां बनती हैं, जिसमें से मेन समिति होती है प्रारूप समिति। प्रारूप समिति में सात सदस्य होते हैं और प्रारूप प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर होते हैं। और इसके बाद फिर संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को होती है, जिसके अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया जाता है। और दो दिन बाद 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को दूसरी बैठक होती है, दूसरा अधिवेशन होता है और दूसरे अधिवेशन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष बनाया जाता है। तो ये कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें आपको पता होनी ज़रूरी हैं। फिर आप जानते हैं कि संविधान जो है छब्बीस जो है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन के तैयार हो गया था और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, ये आपको पता ही होगा। और दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में बन के तैयार हुआ था। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें पता होनी ज़रूरी होती हैं। अब इसके बाद जहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड टेन परसेंट पूछा जाता है वो ये है कि हमारा जो संविधान है ये विश्व का, पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इसके बराबर कोई भी संविधान अभी तक लिखित नहीं है, बहुत बड़ा संविधान हमारा है। तो हमारा जो संविधान हमारे सामने है ये साठ देशों के संविधानों को स्टडी करके, साठ देशों के संविधानों को पढ़ करके, साठ देशों के संविधानों के प्रावधानों को ड्राफ्ट करके बनाया गया है। और उसके बाद संविधान का दो तिहाई हिस्सा जो है वो भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। ये भी महत्वपूर्ण है कि संविधान का दो तिहाई भाग भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। बाकी की चीज़ें, बाकी के प्रावधान अलग-अलग देशों से लिए गए हैं। वो कौन-कौन से देश आपको याद रखने हैं, कौन-कौन से विषय पूछे गए हैं, वो हम आपको यहाँ बताने जा रहे हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ उन्हीं चीज़ों को लिखा है जो एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये निश्चित रूप से पूछे जाते हैं, तो हम वही याद करेंगे जो पूछा जाए, चूँकि समय कम है। तो देखते हैं सबसे पहले जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है, एकल नागरिकता, जो सिंगल सिटीजनशिप है, और संसदीय प्रणाली। दो महत्वपूर्ण चीज़ें याद रखिएगा, एकल नागरिकता और संसदीय प्रणाली। ये दो महत्वपूर्ण चीज़ें जो एग्ज़ाम में बार बार पूछी जाती हैं, ये ब्रिटेन से ली गई हैं। ब्रिटेन को यूके कहते हैं, यूनाइटेड किंगडम कहते हैं। तो ये ब्रिटेन से ली गई हैं। आप संसदीय प्रणाली में बहुत सारी चीज़ें हैं, संसदीय का, संसद में किस तरह से कार्य होता है, क्या चीज़ें, तो वो इससे रिलेटेड ढेर सारी चीज़ें हैं <clears throat> जो आपको इनफैक्ट याद नहीं करनी है, जो कि टीटी की परीक्षा में आपको सिर्फ मेन मेन चीज़ संविधान से पूछेगा, बहुत डीप में जाकर के अननेसेसरी आपके परीक्षा में नहीं पूछा जाएगा, इसलिए आप सिर्फ उन्हीं चीज़ों को याद करें जो एग्जाम में आने वाली हैं। दो चीज़ें, एकल नागरिकता और संसदीय प्रणाली, कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से। इसको आप रट डालिए। ये कई बार पूछा गया। फंडा, फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, मूल अधिकार की बात करते हैं। मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका से लिए गए हैं। इसको इंग्लिश में यूएसए दिया रहता है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो यूएसए या अमेरिका से लिया गया मूल अधिकार। मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के संविधान से। और राष्ट्रपति पर और जो उच्च उच्च न्यायालय के, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं, उस पर जो महाभियोग लगाने की प्रक्रिया है वो भी अमेरिका से ली गई। लेकिन इंपॉर्टेंट आपका मूल अधिकार है, अगर राष्ट्रपति पर महाभियोग पूछे तो वो भी अमेरिका से ही है। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। राज्य के नीति निदेशक तत्व, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट जो आपके होते हैं, ये कहाँ से? ये आयरलैंड से। बहुत बार रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है। आप अगर एग्जाम देते होंगे तो आप देखते होंगे ये कहीं ना कहीं पूछ ही लेता है किसी न किसी परीक्षा में। तो राज्य के नीति निदेशक तत्व कहाँ से लिए गए? आयरलैंड से। इसको आप ज़रूर याद रखिए। इसके बाद फिर संघीय व्यवस्था, ये संघीय व्यवस्था कहाँ से है? कनाडा से। अभी तक पूछा नहीं गया है तो ये बहुत कम इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है संविधान संशोधन। तो ये आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात करते हैं तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। दक्षिण अफ्रीका, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
आपात उपबंध, इमरजेंसी का जो प्रोविज़न है, इमरजेंसी का जो प्रावधान है भारत में, वो जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है, तो ये भी महत्वपूर्ण है। आपात, आप जानते होंगे कि जो संविधान में जो है तीन तरह के आपात की व्यवस्था दी गई है। एक तो राष्ट्रीय आपात होता है, एक होता है राज्य आपात और एक होता है आपका वित्तीय आपात। ये तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, साठ बावन, छप्पन साठ आर्टिकल में है। तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपात के लिए है, तीन सौ छप्पन राज्य आपात जिसे हम राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं, और तीन सौ साठ में वित्त आपात है। तो ये आई थिंक आगे हम आपको बता देंगे, अभी और वीडियो कंटिन्यू रहेंगे तो हम बहुत अच्छे से इन सब चीज़ों को कवर कर लेंगे। फिर भी अभी के लिए बावन छप्पन साठ, बावन छप्पन साठ, बावन क्या है राष्ट्रीय आपात, और छप्पन क्या है राज्य आपात या राष्ट्रपति शासन, साठ क्या है वित्तीय आपात, ये होता है। और ये जो है आपातकालीन व्यवस्था जर्मनी के वाइमर संविधान से ली गई, जर्मनी से। मूल कर्तव्य बहुत बार पूछा गया था, इनफैक्ट ये इससे पहले की जो टीटी परीक्षा हुई थी उसमें भी पूछा गया था। मूल कर्तव्य इसको हम कहते हैं फंडामेंटल, ये आपके ड्यूटीज़ हैं, आपके मौलिक कर्तव्य, मूल कर्तव्य एक ही है, नहीं तो सोचिए मौलिक अलग है, मूल चाहे मूल कर्तव्य कहिए या मौलिक कर्तव्य कहिए वही है। तो मौलिक कर्तव्य फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है वो कहाँ से ली गई हैं? सोवियत संघ रूस, सोवियत संघ रूस, लेकिन उसमें ऑप्शन में ये नहीं था, ये दिया गया था यूएसएसआर दिया गया था, ठीक है। तो यूएसएसआर का मतलब ही होता है सोवियत संघ रूस, तो ये कई बार पूछा गया है। और इसके बारे में दो तीन चीज़ और याद रखिए, मूल कर्तव्य हमारे संविधान में नहीं था, मूल रूप से शुरुआत में जब संविधान बनके तैयार हुआ तो उसमें मूल कर्तव्य नहीं दिए गए थे, इसे जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। आपसे पूछ सकता है कि मूल कर्तव्य कब जोड़े गए? उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए। किस संविधान संशोधन पे? बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया है संविधान के भाग चार का में। ये भी याद रखिए, भाग चार का इसका है, भाग चार का और आर्टिकल इक्यावन का, अनुच्छेद इक्यावन का है, इसको इंग्लिश में इक्यावन ए भी बोलते हैं। तो ये बातें कई बार इसके बारे में पूछी जाती हैं कि संविधान के भाग चार का में, फोर ए में, संविधान के भाग चार का में और अनुच्छेद है इक्यावन का, इसमें मूल कर्तव्य का उल्लेख किया गया है और यह सोवियत संघ रूस से लिया गया है। और जो मूल कर्तव्य है स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पे लिया गया था। तो ये भी कई बार पूछा गया कि मूल कर्तव्य या मौलिक कर्तव्य किस समिति की सिफारिश पे जोड़े गए थे, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश से जोड़े गए थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है जो आपको याद रखना है। इसके बाद फिर बहुत ज़्यादा ये तो गणतंत्रात्मक व्यवस्था फ्रांस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, ये इंपॉर्टेंट समवर्ती सूची और प्रस्तावना की भाषा, ये दो चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है, पूछ ली जाती हैं, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई हैं। समवर्ती सूची आपको पता होना चाहिए कि जो हमारा संविधान है, संविधान की अनुसूची सात में जो आपका अनुसूची स्केड्यूल है सेवन, अनुसूची सात में केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों के विभाजन का उल्लेख है। वहाँ पे क्या है कि तीन सूचियों का उल्लेख होता है, एक है केंद्र सूची, एक है राज्य सूची, एक है समवर्ती सूची। तो केंद्र सूची में वे विषय होते हैं जिसपे पूरा अधिकार केंद्र का होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, और राज्य सूची में वे विषय होते हैं जिस पे पूरा अधिकार स्टेट गवर्नमेंट का होता है, यानी राज्य सरकार पूरा डील करती है। और समवर्ती सूची में वे विषय होते हैं जिसमें दोनों का जो है आ, समान अधिकार होता है, जिसमें इसे कुछ रेशियो बटा होता है। जैसे कि शिक्षा एक समवर्ती सूची का विषय है। शिक्षा में जैसे अब बेसिक शिक्षा जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं टीचर बनने की, बेसिक शिक्षा में जो है केंद्र का भी हिस्सा रहता है और राज्य का हिस्सा रहता है। सिक्सटी फाइव थर्टी फाइव का सामान्यतः रेशियो है कि सिक्सटी फाइव परसेंट जो सैलरी टीचर को देती है वो आपका केंद्र देता है, थर्टी फाइव जो आपका देता है स्टेट देता है। तो ये शिक्षा है क्या है, ये आपका समवर्ती सूची का विषय है। ऐसे ही कई सारे विषय हैं जो आपको आगे आई थिंक पढ़ने को मिलेंगे जब आप सूची पढ़ेंगे। तो तीन सूचियां हैं, समवर्ती सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची। तो समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। और प्रस्तावना, हमारा जो प्रस्तावना है, जिस जो शुरुआत कहाँ से होती है, हम भारत के लोग भारत को एक स्वतंत्र संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश तो बनाने की जो एक मतलब प्रस्तावना की जो शुरुआत है, यानी प्रस्तावना में जो भाषा प्रयुक्त है वो भाषा कहाँ से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही ली गई है। बाकी विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया ये जापान से ली गई है, कम महत्वपूर्ण है। तो अगर अगर हम टॉप इंपॉर्टेंट की बात करें तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, दो तीन, इसके बाद फिर ये आपका चार, फिर ये पाँच, फिर ये छः और ये सात। तो इनमें से सिर्फ सात याद रखेंगे तो आपका काम चल जाएगा, लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट उसको बिल्कुल मत भूलिएगा। राज्य के नीति निर्देशक तत्व तो कहाँ से? आयरलैंड से। एकल संसदीय प्रणाली कहाँ से? ब्रिटेन से। मूल अधिकार कहाँ से? अमेरिका से। और संविधान संशोधन कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से। आपात उपबंध कहाँ से है? जर्मनी के वाइमर संविधान से। मूल कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? सोवियत संघ रूस से लिए गए हैं। और समवर्ती सूची कहाँ से ली गई है? ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। तो इनको आप एकदम रट डालिए। और ऐसे ही मैं आपको इसके बाद की वीडियो में आपको संविधान के महत्वपूर्ण भाग की चर्चा कर दूंगा। भाग पे भी एक क्वेश्चन जरूर आता है। अभी आपने देखा होगा कि अभी जस्ट पीसेस का एग्जाम हुआ, पीसेस में भी भाग का क्वेश्चन आया था, पूछा गया था कि नागरिकता संविधान के किस भाग में है, तो आप जानते हैं नागरिकता संविधान के भाग दो में वर्णित है। तो भाग आप जानते हैं कि मूल संविधान में बाईस भाग हैं, तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं, आठ अनुसूचियां हैं। तो इन सब की चर्चा हम आने वाले पार्ट्स में करेंगे और याद कराने की कोशिश करेंगे। तो भाग बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे मूल अधिकार, जैसे ये आपका दिया है ना, तो मूल अधिकार संविधान के किस भाग में है पूछ लेगा, तो संविधान के भाग तीन में है मूल अधिकार, ठीक है। हालांकि इनकी चर्चा मैं अगले पार्ट में करूंगा। यहाँ पे आप इनको याद रखें और जो भी बातें मैंने बताई एडिशनल वो भी याद रखें। ये सारी चीज़ें आपके संविधान के पोर्शन में पूछी जा सकती हैं। थैंक यू, जय हिंद।